आ गए अच्छा हुआ समय रहते आ गए आप लोग दोस्तों क्यूंकि आज की कहानी में जो आप देखेंगे वो आपने ना सुना होगा ना देखा होगा दोस्तों इतनी विचित्र कहानी है आज की नहीं समझे तो चलिए देखिए ये कहानी क्यूंकि देखोगे तो जानोगे और जानोगे तभी तो समझोगे ना महामंत्री जी, शुक्र है हमारे अन्न भंडार भरे हुए है बन्ना इस सुखे में हमारी जंता का क्या हाल होता महाराज, सहेता कीजिए रतन नगर के प्रधान मंत्री सुंदत आ कहिए कैसे आना हुआ महाराज, हमें आपकी सहेता चाहिए हमारे राज में भैंकर सुखा बड़ा है और हमारे अन्न भंडार भी खत्म हो गए है लेकिन आपकी राज में तो तीन तीन नदिया है छे बड़े तालाब है हाँ, लेकिन इस वर्ष वर्षा ना होने से हमारे जल भंडार पूरी तरह सूख चुके है यह आखिर हो क्या राह है हम और हमारे पडोसी राज्य सभी इंद्रदेव को हमेशा प्रसन रखते हैं उनकी पूजा करते हैं फिर भी ऐसा प्रकौप क्यों? महराज, इसका उत्तर तो इंद्रदेव ही दे सकते है तो ठीक है महामंत्री जी आप सभी राज्यों के लिए अन्य भंडार खुलवा दीजी तब तक हम इंद्रदेव से ही इस पहली का उत्तर पूच कराते हैं महराज, आज इंद्र लोग में इतना सन्नाटा क्यों जाया हुआ है? अच्छा हुआ, आप लोग आ गए मैं आपकी पास ही आने वाली थी महराज विक्रम ऐसे क्या बात है देवी रंभा? तो मैने हो गए, इंद्र लोग से इंद्रदेव गायब है क्या? इंद्र देव इंद्र लोग से गायब है? लेकिन कहा? यही तो समझ नहीं आ रहा है तीनों लोगों में उन्हें ढून लिया लेकिन उनका कुई पता नहीं चला महराज, इंद्र देव के गायब होने और वर्षा के ना होने में अवश यही कोई कड़ी है हमें इंद्र देव को कैसे भी ढून ना होगा मुझा रे अंगूठी, रे अंगूठी यह तो बताना कहां है इंद्र देव और राज क्या है यह सब जरा हमको दिखाना यह तो वही टांत्रिक है जिस भी इंद्र देव को प्रसन किया था अपमी तपस्या से यानि यह तांत्रिक इंद्र देव का साधाक है और इंद्र देव के गायब होने में अवश्य इसका ही हाथ है तब तो इंद्र देव का पता हमें यह तांत्रिक ही बताएंगे मुंजा, हमें इस गुफ़ा में जाने के लिए इस राक्षस को मारना होगा नहीं महराज, ऐसा करने पर तांत्रिक सावधान हो जाएगा अरे, आप तो अंदर है, फिर अरे, मूर्क, हम मायावी हैं, हम तुम्हारी परीक्षा ले रहे थे कि तुम ठीक से पहरेदारी करते हो या नहीं तो क्या मैं परीक्षा में उत्तेर्ण हो गया ये हम तुम्हें कल बताएंगे, अब तुम यहीं गड़े रहो और अंदर बिलकुल मताना तुम्हें क्या लगा, मैं कोई मोर्क हूँ जो तुम्हें नहीं पहचानूंगा विक्रम इसलिए ही मैंने ये राक्षस का स्वांग रजा था अच्छा हुआ जो तुने ये लुका छेपी का खेल समाप कर दिया अब जल्दी से बता दे कि कहा छेपा रखा है तुने इंद्र देव को ये मत भूल विक्रम कि तुम लोग मेरी मायावी गुफा में हो जब इंद्र मेरा कुछ नहीं बिगार सका तो तू क्या करेगा कर लो चाहे जितना मन करे कर लो अपनी मायावी शक्तियों का प्रयोग लेकिन याद रखो मेरे सामने जब इंद्र की शक्ति नहीं चली तो तुम किसके की मुली हो लगता है इसके पास कोई बहुत ही रहस्यमई शक्ति है हमें इसका पता लगाना ही होगा चलो लुजा एक ऐसी शक्ति है जो हमारी तलवार तक को नेगल गई महराज महराज इसकी शक्ति मुझे अपनी ओर कीच नहीं है यह कहां आ गया विक्रम हम लुग तांत्रिक के जदाओं में हैं इंद्रदीव आप यहां पर कैसे उस दुष्ट तांत्रिक ने मेरी साधना करके मुझसे वर्दान मांगा कि मैं उसके माथे को एक बार छोकर उसे आशिरवाद दू मैंने जैसे ही उसे छुआ उसने मुझे अपनी जटाओं में कैद कर लिया लेकिन ये कैसे संभव है उसके पास एक सिद्ध मंत्र है जिसके प्रभाव से वो किसी को भी अपने जटाओं में कैद कर सकता है और अब वो आज रात हम सभी की शक्ति को अपनी जटाओं की शक्ति से मिला कर एक ऐसा मंत्र उच्जारन करेगा जिससे वो अमर हो जाएगा ये तो बहुत ही भायानक होगा इसे रोकने का कोई तो उपाई होगा इसका एक ही उपाय है किसी तरह इस तांत्रिक को आज रात इस मंत्र को जपने से रोका जाए क्योंकि आज वो महूर्थ है जो हजार वर्षों में सिर्फ एक बार आता है मुझा चलो खेल शुरू करते हैं यह क्या हो रहा है मेरे सर में जैसे कोई कीड़ा मुझे ताट रहा हूँ यह क्या हो रहा है मैं ध्यान नहीं लगा पा रहा हूँ यह कौन मेरा सर चबा रहा है क्या करूँ इसे नहीं रुका तो मेरा सर भट जाएगा क्यों आया न मज़ा तांतुरिक महराग मज़ा तो मैं तुझे अब जिखाऊंगा मेरी आखे मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा बचाऊ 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 मुझे मुझे वाफ कर दो इस दुष्ट को इसके किये की सजा मिल गई तुमने मेरी रक्षा की है मैं तुम्हारा आभारी हूँ विक्रम ये मेरा कर्तव या था इंदर देव अब आप भी प्रिथ्वी वासियों को इस सुखे से मुक्ति दिलाईए आज की कहानी तो काफी रोमांचक थी लेकिन बात सीदी सी है मुश्किल से डर कर कभी पीछे नहीं हटना चाहिए बस यही मूल मंत्र है तो दोस्तों अब मैं चलता हूँ फिर मुलाकात होगी अगले रोमांचकारी सफर में दोस्तों हम कभी कभी अंजाने में ही किसी का बहुत बड़ा नुक्सान कर देते हैं और फिर ये कहकर मुँ फेर लेते हैं कि हमने कौन सा जान बूज कर किया था लेकिन असली समझदारी ये परकने में नहीं है कि किसकी गलती थी असली समझदारी है उस नुकसान को ठीक करने में नहीं समझे तो चलो देखते हैं क्योंकि देखोगे तो जानोगे और जानोगे तो समझोगे ना उसकी आवाज सुन लो तो अपनी आवाज कुल हो जाए डर भी डर के भाग जाए हम सब भी भाग जाते हैं इससे पहले की हो जाए बहुत देर लेकिन वो है कौन बबर शेर महराज अगर जल्दी ही उस आदम खोर शेर को भगाया नहीं गया तो हम सब को गाउ छोड़ कर भागना होगा किसी को गाउ छोड़ कर जाने की जरुवत नहीं है हम उस खुखार बबर शेर को पकड़ लेंगे बस ये बता दो कि वो आखरी बार कहा दिखा था जंगल शुरू होने से पहले महराज जो आखरी खेद है उसे के पास हरिया ने उसकी परचाई देखी थी दिन में तो शाहद वो वही रहता है लेकिन अंधेरा हुने पर वो गाओं में भी घुसाता है भाराज भाराज, हम सब की जान तो अबाओं की ही हाथ में है बिल्कुल भी चिंता ना करें ऐसे बबर शेरों को पकड़ना तो हमारे बाल हाथ का खेल है कल सुबे हम उस शेर को बगा बगा कर मारेंगे यह बताओ कि वो शेर आखरी बार किस तरफ दिखाए दिया था उस तरफ जो आखरी खेट है वही मुझे लगता है वो शेर जंगल में लौट गया है उस तरफ से आवाजे आ रही है महराज मुझे बचा लीजे महराज, मुझे बचा लीजी यह इंसानों की भाषा जानता है मुझे बचा लीजे महराज, मुझे बचा लीजी एक बार उसे बचा लिया तो वो ये रहसे खुद ही खोल देगा यहां खड़े रहो एक बार उस शेर को हम काबू में कर ले फिर तुम्हें नीचे उतारेंगे और तुम्हारी कहानी भी सुनेंगे इसे ले जाकर घने जंगल में छोड़ाओ जहां सी ये भटक कर बाहर ना आपाए और वो हिरन कहां गया? अभी लाया महराज मैं हिरन नहीं हूँ महराज, मैं भी आपकी तरह एक इनसान हूँ राजकुमार विजय लेकिन एक गल्ती का दंड भुगत रहा हूँ हाँ? कैसी गल्ती? मैं एक बार भ्रमण के लिए निकला तो गल्ती से एक ऐसी गुफा में चला गया जहां एक रिशी तब कर रहे थे मुझे इस बाप का पता नहीं था मैंने जब वहाँ आग जलाई तो उस रोष्णी से वो रिशी तंग आ गए और उनकी तपस्या तूड गई घुस्या में उन्होंने मुझे ये श्राब दिया कि मैं अपनी बाकी की जिदेगी जानवर बनके बिता हूँ लेकिन इसका कोई उपाय तो होगा और फिर तुम्हारे घर वाले भी तो तुम्हारी रहा देख रहे होंगे उपाय तो केवल उन्हीं रिशी के पास है वो ही इस श्राब को वापस ले सकते हैं वो भी तब अगर कोई 32 गोनो वाला राजा मेरा साथ दे लेकिन अब मैं भूल गया हूँ कि वो गुफा कहा है मुझे सारी जिन्दगी आप ऐसे ही रहना होगा इस तरह हिम्मत मतारों मैं तुम्हारी मदद करूँगा मैं तुम्हे इस श्राब से मुक्त करूँगा हम्म्म तो कहानी असल में अब शुरू होगी और तुम्हारा आधा काम तो हो भी गया कैसे? पत्तिस गुणों वाला राजा तो स्वयम तुम्हारे सामने खड़ा है और रही बात उस गुफा को ढूबने की तो वो भी हो जाएगा परिशान है राजकुमार बड़ी मुश्किल में है इसकी जान जिस रास्ते पर मिलेगा उपाए उससे है ये अंजान अब आप ही करो मार्ग दर्शन ताकि महाराज बचा पाए एक और जीवन इस जंगल के उस पार जहां है रोश्नी लाचार वही है उच्छी उच्छी चटाने जिसमें बनी है सेकडों गुफाए उसी चोटी पर है उसका घर वो इस हरन के सब दुखले हर यही गुफा है वो माराज मुझे बहुत डर लग रहा है माराज डरो मत विजय भाई पर काबू करोगे तभी जीत को हसिल करवाओगे और फिर सिविक साधू से ही तो बात करनी है किसी राक्षस से तो नहीं माराज आग रहे करेंगे तो वो जरूर तुमें ख्रमा कर देंगे चलो अब अंदर चलो बच गए माराज वरना ये अभी हमारा कचुमर बना देता मैं बात करके आता हूं उससे क्या बात है विशाल मानव हमारा रास्ता क्यों रोके रखा है मैं कसी को अंदर जाने नहीं दूँगा पर हमें मुनिवर से मिलना है बहुत आवश्यक है नहीं पर सुनो तो नहीं क्या हुआ मुझा बहुत ही जिद्धी और अडियल दानव है कोई बात ही नहीं सुनता बस नहीं नहीं की रट लगा रखी है अब बल से इसे काबू कर पाना मुश्किल होगा तो अब बुद्धी का इस्तमाल करना होगा मुझा तुम उसे उल्जाय रखो मैं और विजय तभी अंदर जाने की कोशिश करेंगे ये चाल तो गलत पड़ गई कुछ और सोचना पड़ेगा मुझा यहाँ आओ इस तरह से तो अंदर जा पाना मुश्किल है एक काम करो मुझा तुम किसी तरह से इसे कुफा के अंदर ले जाओ बाकि मैं संभाल लोगा चाल महाराज जल्दी कुछ कीजिए पुर्क तुझे इस लिए रखा था कि कोई अंदर ना सके इस लिए नहीं कि तू खुद ही मेरी तपच्या बंग करते तो तुम दोनों की वजह से ये सब हुआ अच्छा है दंड दीजिए मुझे मंजूर है लेकिन आप मेरे मित्र मुंजा को जाने दीजिए और विजय जिसे की आप नहीं श्राब दिया था उसे भी मुक्त कर दीजिए गुरुदेव मुनिवर इस श्राब को वापस ले लीजिए गलती मेरी थी आप मुझे श्राब दीजिए मुनिवर मैं हूँ राजकुमार विजय जिससे आपने श्राब देकर हिरन बना दिया था ये दोनों निर्दोश हैं क्योंकि ये तो केवल मेरी मदद करने के लिए यहां आये थे आप ख्रिपया अपना श्राब वापस ले लीजिए महराजा विक्रमादित्चिन मैं आपसे प्रभावित हुआ हूँ जिस तरह आपने अपने मित्रों की साहिता के लिए खुद को ताओं पर लगा दिया लेकिन तब करते करते शायद भूल गया था कि तब मानवत्ता की भलाई के लिए है उन्हें दंडित करने के लिए नहीं मैं प्रत्वी पर शांती के लिए तब कर रहा था राजन लेकिन अगर इस तब से प्रत्वी का भला होने की बजाए लोगों को परिशानी होने लगे तो ये तब विफल हो जाएगा मैं सदा आपका अभारी रहूँगा